जैसे चौथी औद्योगिक क्रांति वैश्विक अर्थव्यवस्था को एक नया आकार दे रही है, रोबोट और कृत्रिम बुद्धिमत्ता वाली मशीनें नौकरियों को खत्म नहीं कर रहे, परंतु रोज़गार का स्वरूप ज़रूर बदल रहे हैं। आने वाले समय में कम कौशल, कम वेतन और उच्च कौशल, उच्च वेतन वाली नौकरियाँ तो अधिकतर बनी रहेंगी, लेकिन मौजूदा मध्य स्तरीय नौकरियों के गायब होने की बहुत संभावना है। अर्थशास्त्री इसको job polarisation यानी नौकरियों का ध्रुवीकरण कहते हैं। जब केवल दो सिरों में चीज़ें होती हैं और मध्य खोखला हो जाता है। उभरती अर्थव्यवस्था का स्वरूप कुछ रेत घड़ी की आकृति जैसा हो सकता है। ऐसा देखा गया है कि जब मध्य स्तरीय नौकरियाँ खत्म होती हैं तो अधिकतर लोग जो ये नौकरियाँ कर रहे थे वे ऐसे जटिल कौशल नहीं सीख पाते जिनको सीख वे उच्च कौशल, उच्च वेतन वाली नौकरियाँ पा लें, और इसलिए वे नीचे की तरफ आ जाते हैं जहाँ कम कौशल, कम वेतन वाली नौकरियाँ विद्यमान हैं। निचली तरफ बढ़ती आपूर्ति और स्थिर मांग, increasing supply and unchanging demand, कारण बनती है वेतन को और कम करने का। अगर आप ऊपर की तरफ विद्यमान उच्च कौशल और उच्च वेतन वाली नौकरियाँ चाहते हैं तो आपको लगातार नवीन दक्षता और नए कौशल सीखने पड़ेंगे ताकि आप बदलती परिस्थितियों के अनुरूप अपने को ढाल सकें। तो वे कौन से जीवन कौशल हैं जो आपको उच्च वेतन वाले रोजगार के काबिल बना सकते हैं? इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए हमें सोचना होगा कि कौन से ऐसे काम हैं जो आने वाले समय में भी रोबोट और बुद्धिमान मशीनें नहीं कर पाएंगी। इंग्लैंड के ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के शोधकर्ता फ्रे और ऑसबॉर्न के मुताबिक हस्त निपुणता, मैनुअल डेक्सटेरिटी, उच्च संज्ञानात्मक कौशल, हाई कॉग्निटिव skills और सामाजिक कौशल, सोशल skills ऐसे क्षेत्र हैं जिनका कंप्यूटरीकरण कठिन है और इसलिए ऐसे कौशल वाले काम करने के लिए हम मनुष्यों की ज़रूरत बनी रहेगी। उदाहरणतः आने वाले समय में नैनो मशीनें, एक परमाणु जितनी छोटी मशीनें बहुत महीन काम कर पाएंगी, पर तब भी हाथ से किए गए बहुत बारीक काम की मांग बनी रहेगी और खास ऑनलाइन बाजार जैसे एटसी ऐसे हुनर वाले काम की मांग को बढ़ाएंगे और पूरा करने में मदद करेंगे। मध्य स्तरीय प्रशासनिक नौकरियां, मिडिल टियर एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स, जहां काम नियम आधारित है, जैसे अकाउंटेंट का काम, ऐसी नौकरियों को बुद्धिमान मशीनें प्रतिस्थापित कर देंगी, ऐसा होने की बहुत संभावना है। जबकि देखभाल और आतिथ्य संबंधित व्यवसायों की कंप्यूटरीकरण द्वारा प्रतिस्थापित किए जाने की संभावना कम है। चिकित्सा क्षेत्र में प्रगति के कारण मनुष्य का जीवनकाल बढ़ रहा है। बूढ़ी होती आबादी को अधिक देखभाल की जरूरत पड़ेगी। बुद्धिमान मशीनें चिकित्सा निदान, मेडिकल डायग्नोस्टिक्स को तो बहुत सटीक बना देंगी, परंतु इस कारण डॉक्टरों को मरीजों के साथ और भी ज़्यादा संवेदनशील होना पड़ेगा। देखभाल, सहानुभूति और संवेदनशीलता ऐसे जीवन कौशल हैं जिनकी आने वाले समय में बहुत मांग होगी।
आभासी और संवर्धित वास्तविकता वर्चुअल एंड ऑगमेंटेड रियलिटी का ज़्यादा व्यापक प्रयोग होगा और इस कारण विशुद्ध अनुभवों ऑथेंटिक एक्सपीरियंसेस की मांग बढ़ेगी। आतिथ्य और फिटनेस उद्योग में भी नौकरियाँ बढ़ेंगी। आत्मनिरीक्षण, आत्म जागरूकता और ध्यान, मेडिटेशन को प्रोत्साहित करने से जुड़े रोज़गार की भी मांग बढ़ने की काफ़ी संभावना है। आज की दुनिया की समस्याएँ जैसे जलवायु परिवर्तन, आतंकवाद, ऊर्जा संकट, पीने योग्य पानी की कमी, बढ़ती वैश्विक आबादी, ये सभी जटिल समस्याएँ हैं। ऐसी जटिल समस्याओं के नवीन समाधान सोचने के कौशल, विशेष रूप से मानव बुद्धिमत्ता और कृत्रिम बुद्धिमत्ता को जोड़ ऐसी जटिल समस्याओं के समाधान सोचना, जिसको कंप्यूटेशनल थिंकिंग कहते हैं, की बेहद मांग होगी। नई उच्च वेतन वाली नौकरियाँ ज्ञान और प्रतिभा गहन होंगी, नॉलेज एंड टैलेंट इंटेंसिव। उदाहरणतः जैसे जैसे सेंसर्स घरों में गर्म, ठंडा, रोशनी, हवा और अन्य यंत्रों को नियंत्रित करने लगे हैं, जिसको गृह स्वचालन या होम ऑटोमेशन कहते हैं, एक आम भवन निर्माण कामगार को भी इलेक्ट्रॉनिक्स की थोड़ी जानकारी होना आवश्यक हो जाएगा। एक बावर्ची जो न केवल स्वाद के लिए खाना बना सकता है, पर फिटनेस को भी समझता है और एक संपूर्ण स्वस्थ जीवन शैली के लिए खाना बनाता है, वह निश्चित ही ज़्यादा कमा पाएगा। आज एक गाड़ी में इतनी कंप्यूटिंग शक्ति मौजूद है कि कार के डिजाइनरों को कंप्यूटर और डेटा विश्लेषण की जानकारी होना अनिवार्य हो गया है। आने वाले सालों में ऐसी समझ की ज़रूरत बढ़ेगी जब स्वचालित गाड़ियाँ, जिनमें कहीं ज़्यादा कंप्यूटर लगे होंगे, अत्यधिक मात्रा में डाटा उत्पन्न करेंगी, जिस डाटा का विश्लेषण कर गाड़ी के प्रदर्शन और क्षमता को सुधारा जा सकता है। मानव मशीन बुद्धिमत्ता को जोड़ डाटा में प्रतिमान ढूंढ पाना, finding patterns in the data, और दो असंबंधित प्रतीत होते विषयों को जोड़ समस्याओं के नवीन समाधान ढूंढ पाना, ऐसी काबिलियत की मांग आने वाले दशकों में अत्यधिक बढ़ेगी। आने वाले समय में आप शायद कभी रिटायर नहीं होंगे और लंबे अरसे तक काम करते रहेंगे। रहने की बेहतर परिस्थितियाँ और चिकित्सा में सुधार हमारे जीवन काल को बढ़ा रहा है। इसका मतलब है कि हमारा जीवन लंबा होगा और इसलिए हमें लंबे अरसे तक काम भी करना पड़ेगा। एक नई किस्म की वैश्विक अर्थव्यवस्था उभर रही है जिसको gig economy कहा जा रहा है। इस अर्थव्यवस्था में संविदात्मक, कॉन्ट्रैक्चुअल और फ्रीलांस काम बढ़ रहा है और पारंपरिक नौकरियाँ कम हो रही हैं। गिग शब्द संगीत की दुनिया से लिया गया है। संगीतकार फुल टाइम नौकरी नहीं करते, एक कार्यक्रम से दूसरे कार्यक्रम में प्रदर्शन कर अपनी जीविका चलाते हैं।
काम करने का यह प्रोजेक्ट आधारित तरीका gig economy में एक नया आदर्श बन सकता है। अच्छी खबर यह है कि हाइपर कनेक्टिविटी आपको विश्व स्तर पर अपने ज्ञान, विशेषज्ञता, प्रतिभा या कौशल को बाजार में लाने की अनुमति देती है। परंतु gig economy में सफलता के लिए औसत काम नहीं करेगी। आप जो भी करते हैं उस काम में आपको अति उत्कृष्ट होना पड़ेगा और थोड़ा जोखिम लेने की क्षमता भी विकसित करनी पड़ेगी। इस नई अर्थव्यवस्था के नकारात्मक पक्ष भी हैं, जैसे आय में उतार चढ़ाव, कोई कॉरपोरेट बीमा नहीं, कोई सशुल्क छुट्टी नहीं और कोई पेंशन नहीं। आने वाले समय में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ सहजता और वित्तीय साक्षरता किसी भी प्रकार की नौकरी, उद्यम या gig economy में फ्रीलांस काम सभी के लिए अनिवार्य हो जाएगी। निष्कर्ष में इतिहास बताता है कि जब भी कौशल प्रौद्योगिकी के साथ तालमेल नहीं रखते, तब परिणाम सामाजिक असमानता ही होता है। बदलते आर्थिक परिदृश्य से जूझने के लिए हालांकि सरकारें नई नीतियां सुझाएंगी, जैसे कुछ देश यूनिवर्सल बेसिक इनकम का प्रस्ताव रख रहे हैं और सरकारें नागरिकों को सामाजिक सुरक्षा निवारण, सोशल सेफ्टी नेट दे रही हैं, खासकर उन लोगों को जो कम कौशल, कम वेतन वाले चक्रव्यूह में फंसने की ज़्यादा संभावना रखते हैं। आपको विचार करना है कि क्या चौथी औद्योगिक क्रांति जो अभूतपूर्व परिवर्तन ला रही है, वह आपके लिए एक चुनौती बन जाएगा या आप नए कौशल सीख आने वाले सुनहरे अवसरों का पूरा लाभ उठा पाएंगे।